27 साल इस बदले को नासूर उलाद की तरह मा बन के गोद में पाल के रखा है माफी चाता, आज पहर की जूती और सर के ताज की जगा बदल दी है मुरीद ने नमक हराम, जल्द आ रहा है माफी चाता, आज रहा है हद हो गई हम समझ रहे थे के हम भूल गए मगर यहां तो जान बूच कर बस करो बस करो चुप हो जाओ क्यों बस करो और क्यों चुप कर जाओ क्यों आपको इस तरह यह परेशान नहीं देख सेती, मुझे अच्छा नहीं लगता अब दुख्यों में तुम होतर है हमें यहां आएवे आदा घंटा भी नहीं हुए आरेज और वो ही महोई, वो ही लड़ाई, जगड़े, सब कुछ फिर से शिरू होगती क्या हम क्या हम अलग कही सेपरेट नहीं रह सकते जो कुछ घर में हो रहा है ना, यह नौबत भी चल्द ही आजाएगे अब भी तो नहीं बगता, सब कुछ होने बार है, खेर आनी भी लीजे सोचा था कि वापस आने के बाद, उन्टी के हाद का खाना खाऊंगी मगर यहां पर आके तो सब भी खराब होगिया अब भूग लग रही है मुझे, मैं क्या करूँ तुम तुम पूस कुछ और कट दो बाहर समंगा लो, भूग मुझे भी लग रही है और यह मेरा फोन चार्ज पर लगा दो कितने दिनों से मेरा ओफिस से कुई कॉई कॉंटाइट नहीं होगा रजानिया अधर कुछ भी मुझा लो, जो तुम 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 मैं वो खाल हूँ ठीकर ना दुखते अरे इस इस कदर भी मत करो कि पशे मानी में समंगदर में डूगने का मकाम आ जाए तुमें अब ठीक ही क्या रहते हैं में रोना बंद करें प्रीज चुप हो जाया पर उसा पानी पिये लिए शुसरा, बेटा तुम जानती हो ना मैं और हुदा उनके कमरे में कभी नहीं गए तो फिर उसने ये इल्जाम क्यों लगा लिए नहीं, हो सकता है कोई गलत फहमी हो यो मैं भावी से बात करूँ यो और भाई से नहीं नहीं, नहीं बेटा किसी से बात करने की कोई ज़रूरत नहीं इतबार और यकीन दिल में होती है और जब ये दोनों चीज़ें दिल से निकल जाए तो सिरफ गलत फहमी नहीं नफरत पलती है सिरफ नफरत अमी, अब मुझे एक बात बताएं भाईयाद से मखोड प्यसे कर सकते है माहें आप उनकी माँ एक निष्टे का नाम रहें ममता का एहसास उसका माँ सब खतम ओगे है उसके दिल से युसरा, बिधार तुम थुदा और अजमी को इस सब बाते मुझ बता ले विधा, वो नौकरी के दिए पहली इदर पदर खावार हो रहे युदा जी पच्चे वा अजमी, आप रोएंगे प्लीज, प्लीज, प्लासा पाणिपे लिए युदा आगे आप, प्लाजानिया चलो कोड़े, प्लावथ है पड़ता, ज्या होगे? युदा, चक्कर आ रहे हैं, पता नहीं क्यों इदर बेट, इदर बेट, अराम से, अराम से अज़ता, क्यों तुम इतना स्ट्रेस ने रही हूँ हम पोसिस करेंगे ना अलग होने के सादा मत सोगा और सुपह से कुछ खाया है निया तभी तो चक्कर आ रहे है अचु बात करो आठ अपक बस्का적 मुझे पैक रहे इसमेल से ना तफित खलाब हो जाए साजन करत vulnerable थीक यह है, आं कर देता है एक काम करते है, we Krone मुझे नहीं नहीं कर आपक्याच्ट Sadly आपम Panor Norma के कर फोटेंगे लेकिन लेकिन तुम एक प्रॉमस करना है कि पर तुम आंटी के साथ डॉक्टर के पास जाओगे आरे इस दो दिन से तुम अपनी डाइट का ख्याल नहीं रख रही हो बरता मैं अपनी सेहत को दिले तुमें लापर्माई की जासत बिल्कुल नहीं दोगा अब मेरे बहुत विकर कुस्ति है और यहाब के महभब रखी है यह ठोड़े है सब कुस्ति मैं अब नहीं किचन में रख देता है हां अगर आप तो कहा लें कुछ नहीं मैं आप आप तो कहा लें जाएगा रडियो के आपना है इल्लाप करता है स्लीकुल अब मेरे आपकी दूआं से मैंने कॉंट्रेक्त साइं कर लिया और आपको पते मेरी कॉलिश की सेलरी से जादा आप डबल सैलरी लगिए माशाद्लाप कि अबरेगो और उमीद है के इस डबल सैलरी के बाद किसी से मांगने की जरूबत पेशन ही आएगे अबता नहीं भाई को क्या हो जाया है अरे इस माई पहले ऐसे तो नहीं थे इतने तंस भरेव जहर अलू चुम्डे वो कितनी असानी से कह देती आप परिशान नहीं मामा मामा म अरे वर्दा तुम इतनी जल्दी आगए मैं तो संदी तुम शाम में आओगी इस जासे मैं तो रात के खाने के अंतजाम करते अरी यह किन नहीं तभ है ठीट नहीं क्यों क्या हो कि अमाची मुझे नहीं बता मुझे बहुत घबराद हो रहे अब रायमर को गए कि फॉस्पिर लेगे जाए अच्छा मेरो गाड़ी निकालो मैं तरह बैट लेक आतूँ तुम तो में उम्तजार चंगे जुसरा तुम पैटिस लो ना और याओ तुम चाहि लेके आओ अब चुढ़ाई भी ज़्या जल्दी लेके आना ठंडी को जाएगी अब में क्या सोच रहे हैं आप कुछ नहीं बस कुष्रेवे वक्तों का खयाना गया कुष्रे वक्तों का सोचती रहेंगी तो आने वाले वाले वाब की कदर कैसे करेंगा तुम्हे गुज्रेवे वक्तों की कदर है तुम तो गुज्रेवे वक्तों को छोड़ाई जी अजमी चाहे नहीं आओ प्लीज जावावना जावावना इने चाहे रहे अच्छा एक तरीके से एक अच्छी सी ट्रीट हो गई न आपकी जॉब के लिए मासूमाना सी हाव तुम्हे क्या हुआ है? किस बात अगम है? शुक्रो वो सारी बाते हैं जान बजगी बस कदर करो इसकी अजिए तुमने ही खतम करना हो कि मैं ठेक हूँ मैं क्या बूल किया यूसाय उसे तुम्हारा लडाई जी कड़ा याद आरा बिटा शाम को सफिया के साथ कुछ महमान आ रहे हैं मारे भी सफिया खाला के महमान यहां के वारे है? हाँ बिटा कुछ लोग तुम्हें देखने आ रहे हमारे रिष्टे के नहीं दॉक्र साब खेरियत है ना? मुबारको आप नानी बनने वाली हैं शुक्र लाप तुम्हार बहुत मुबारको बड़ता आपने अपनी सेहत और खुराग का बहुत ज़दा खया लखना है जी और मैं कुछ आपको मेडिसन लिख देती हूँ उसका आपने बकायद्गी दिस्तिमाल करता ठीक है अम्मी आपको बैटे बठाय अचानक क्या सूच कही है? बेटा इसमें नया क्या है? शादी तो तुम्हारी करनी है ना? आज नहीं तो कल अम्मी घर के हलात देख रहे हैं आप इन हालात में मैं आप सब को कैसे छोड़ के जा सकती हूँ? अन्य बेटा किसने कहा के तुम हमें अकेला छोड़ कर जाओगी? देखो हुदा राजिक सिर्फ अल्ला की जात है सिर्फ अल्ला और अगर हमारा रिज्क तुम्हारे जरीए अल्ला ने लिखा है न तो तुम जहां भी होगी जिस सूरत में होगी तुम्हारे जरीए हमें रिज्क मिल जाएदा और अगर ऐसा नहीं है तो तुम यहां रहकर भी कुछ नहीं कर पाओगी अरे इसकी तरह अम्मी आप खुदा यह मेरे जुड़े हाथ शायद यह मेरे जुड़े हाथ तुम्हे तुम्हारी मा की बेबसी का हिसास दिला से देखो बेटा इंकार मत करना अम्मी अब आपने मुझे बोलने के कापे नहीं छोड़ा ठीक है अगर यह सब कुछ करके आप मुझे ही नहीं तो पर ले खुदा पेटा कुछ देर पहले तुमने ही कहा था कि तुम्हें वक्त की कदर है और गुजरे वक्त को तुम पीछे छोड़ाई मुझे पूरा यकीन है कि तुमने हर्फ बाहर्फ सच कहा है बेटा तुम तयार हो जाओ मैं महमानों के खाने के लिए इंतिसाम करूँ अरे इसमें आज इतनी खुश हो इतनी खुश हो कि मैं बता नहीं सकती बस अब आप जल्दी से आ रहें ताकि वो गुड नियूस मैं आपको सामने बिठा कर सुनाओ ओके खुदा आपस क्या हुआ आरे इसको खुश हबरी सुनाएं नहीं अभी नहीं सुनाएं मैं सामने बैठकर उन्हें बताऊंगी अच्छा है अभी मत बताना उसको पहले आने दो सामने बठाके फिर बताना और फिर इस खबर को इस्तमाल करके ना आरे इसे चाहे जो भी हो उससे मनवा ला मनवा तो मैं वैसे भी सकती हूँ मैंने तो अब इसे कह दिया कि मुझे अलग घर लेकते अरे बागल हो गयो अकेले घर में क्या-क्या समालोगी तुमारा दमाग तो नहीं खराब हो गया यही तो टाइम है के अखनी सास नंटज शोहर से अपने नाज उठवा ओ और अब तो तुमने बताया था कि उस हधा की तनख़ा भी डबल हो गई भाए सारे खर्चे उससे उठवा ओ अपनी सास से सारे काम करवा और अपने शोहर से उसमिसा करआओ तुम्हाराम करो ना? अरे वाँ! लॉंग ट्रम प्लानिंग और वो भी मिन्टों में कोई आप से सीखे! मैं करती हूँ बात उसे, बुन्ट वरे! जब तुम जूस पी हो! तैंक यू! या अल्लाँ! मुझे मेरी जिन्गी में नहीं रहा! उसे मेरे दिल में जगा क्यों दी हुई है? दिलों को फिर देने वारे रब मेरे तरी को उसकी महत बच से फिर क्यों नहीं देता? आ दिलों देने दुएके फिरकी और कोई काम है नहीं? प्रीके पुपकर मेरे पुप सीद्क्ड़ाइंगी तव लोटे की की पसोर कोई काम ही नहीं! आउंटी हमें आपकी बेटी उदा बहुत पसंद आई है हाँ भाई तरफ से तो हाँ समझ यह मैंने कहा ताना आपको एक दपाई देखने में उदा बेटी पसंद आजाएगी मैंसे आउंटी हमार आदल भी बहुत पपसूरत है दोनों की जोड़ी ना चांद सुरज की जोड़ी होगी मैं तो कहती हूँ के हुदा को आदल की दुलहन मना दे अब मैं जरा किचन से आती है ठीक है बेटा तुम किचन के काम देख लो आप सफिया के साथ आएं तो सोचने की गुंजाइश ही नहीं है बस मैं अपने बेटे और अहूं से मश्वरा कर लिए अहां जरूर मश्वरा कीजिए हमारा घरबार देखिए आदिल का कारोबार सब कुछ मालूम कीजिए भई आपकी बेटी का मामला है बस शादी के फैसले तकदीर के फैसले में थे अँटी आप बिलकुछ सही कह रही है अब देखे ना अमी ने अठारा लड़कियों में से उदा को देखते ही पसंद कर लिया है वहना हर लड़की को देखते ही मूँपर इंकार कर देती थी हमारा दिल है इतना खुब्रू औक बशूरत अधिन मिटा तुमने तुमने कुछ का याई निए आणि आणि अच्स का याए मिन गिए अगा किली कि अब जेल है अधिन्ड खेल रहें बीटा अबी इस अरवध देन से कुछ पाध कर लू तुम्में कह रही थी कि, देखिये माहम, कहां जा रही हो? माँ आप जानती हैं कि मैं कहां जा सकती हूँ फिर क्यों पूछ रही है? माहम, अपनी इज़त करवाना सीखो जबसे तुम्हारी मंगनी हुई है वो तुम्हें कहीं लेकर गया या उसने तुमसे पूछा भी के कहीं तुम चलोगी या आज तक उसने कभी इस घर में कदम रखा महम आपके ट्रिक्स मुझे ना बताएं जो कभी आपने खुद भी अपलाएं नहीं की है महम मैंने अपनी अना की नफी सिरफ अपने हस्बंड के लिए की है क्या वो तुम्हारा हस्बंड है अजमी मेरा शोहर आप लोगों की वज़ा से ही नहीं है अगर आप लोगों ने चाहा होता तो आज मेरा शोहर होता महम तुम के ही नहीं चाहरी सेल्फ प्रिस्पेक्ट नाम की कोई चीज है तुमें या नहीं डाएट लेकिन में तुम अपने कमरे में जाओ क्या चाहती है तुम एक यो बार को अता दो मुझे हाज जोड़के तुमारा रिश्था तया करवाया है अब का फार्सी पे चनके तुमारी शानी करवाँ मैं दोसरों को अपनी मर्दी से नहीं चिलाया जा सकता अब ये उलाद मुझे सजा देगी, बार बार मुझे जिताई देगी ये तुम आज तयार है ना, हम भाई सब के घर जाएंगे इसके शादी की तारीक देखरने वर्दा, मैं तुम्हारी सिहत के लिए परिशान हो रहा हुँ, और तुम इतना खुशनसर आ रही है, अंकल के आपी मुसल्सल तुम चैहक रही थे, चैहक ना तो बनता है, और जब ये खुशी के खपर आपको पता चलेगी ना, तो मुझे लगता है आप भी चैहक उठेंगे खुशी से पागल हो जाएंगे आप, अच्छा तो फिर तो फिर देर किस बात की है, बताओ मजे, अहां, ऐसे कैसे बता दू, पहले कुछ मानना पड़ेगा, मनवाना पड़ेगा, हो सकता है वादा भी करना पड़े, वादा, इस बात का वादा, आप मुझसे वादा करें, के आप मेरे लिए एक अच्छी से लोकेशन पर बहुत खुबसूरत सा पार्टमेंट लेंगे है, हमारे लिए, वर्दा, विलाल, हम इतनी सेविंग कैसे कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते, अब तो हुदा के भी सालरी डबल हो गया, और तो हम किसी रेंट के घर में शिफ्ट अच्छा, ठीक, तोचने इस बारे, अब ख़ब तो बता दो मुझे, ख़बर ये है, के, आप आपने वाले हैं, वाग गई, और तुमने इतनी देर के बाद मुझे ये बात बताई है, हाँ, क्योंकि मैंने सोचा था कि जब आप मुझे लेने के लिए आएंगे, तब मैं आपको बताऊंगे, मैं, मैं बहुत ज़्यादा हुश्च हूँ, ठीक है, बादा है तुमसे, ऐसे तुम कहोगी, ऐसे ही होगा, हुँँ, खुदा, बेटा मुझे नहीं पता, कि मैं जो कर रही ठीक है या नहीं, बाके नतीज़े अल्ला के इक्तियार है, बस बेटा, मैं तुम्हे तुम्हे घर में अस्ता बस्ता देखना चाहते, अम्मी ये बाते अपनी जगा सब साहिने हो, अगर आपको इतनी जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है, वदा आपी को सोचने का मौका तो दें, ये उनकी जिन्दगी का फैसला है, अम्मी आपको क्या लगता है, कि मुझे इस घर से निकाल के आप इस घर को पूरसुकून कर लेंगी, अगर, तुम्हे जो समझना है, तुम समझ ले, मैंने इरादा पक्का कर लिया है, अलला बहुतर करेगा, है कि अम्मी को क्या ओपया हमतार, उन्हें डर लगता है, मुदा पी कही हा रहने से, खर में लड़ाईयों होती रहती हैं ना? कितनी समझदार होगी हो ना तुम बस मैं ही नी समझ सकी कि मेरी माँ बहन भाईयों को सिर्फ जरूरतों की ही नहीं बलके सुकून की भी जरूरत है खुदा आप यह अब किसकी बातों का यागिन कर रही है यह तो खुद बेवगूफ है जुसरा? जी भाई? बढ़िया तुम्हारी भाबी की तब्या ठीक नहीं है उनका तुमने खास ख्याल रखना है और किसी भी चीज़ की जरूरत होगी तो तुम मुझे कॉल कर देना ओके? ठीक है भाई लिकिन भाबी को क्या हुआ है? युसरा भर से पुछ हो के बढ़िया को क्या हुआ है? अब मेरी माँ मेरी खुशी की खबर किसी और से पूछेंगे अम्मी दादी बनने वाली है और इतनी बड़ी खुशी की खबर सच कहरे हो? चीज़, सच कहरे हो लेकिन आपको इससे क्या मतलब है? आपको तो किसी और की खुशियों की परवा है जिसकी आप हर बात मानती है, सुनती है उससे तो अजाज़त ले ले और मुझे इबता दे कि हमारे बच्चे कुछ दादी की शवकत मिलेगी या उसे भी मेरी तरह महरूम रखा जाएगा अल्ला ना करे मैं अपनी नसल को इस हग से महरूम रखू और हाँ खुश हो जो तुम्हारे जिन्दगी के कांटे को इस घर से क्या हम सब की जिन्दगी से निका रहे हैं खुश होदा की शादी कर रही हूँ मैं आदिल से भी मिल लो और उसके घर वालों से भी वर्दा बेटा तुम्हे बहुत बुबारे को और हाँ बे फिकर हो तुम्हे घर के काम करने की क्या सोचने की भी जहमत नहीं महसूस होगी तुम्हे हर चीज तुम्हेरे कमरे में वक्त पर मिल जाया करेगी वाह या अंदाज है बेटी की खुशी में खुश होने का ऐसे मुबारक बात दिया आपने जैसे कोई कर्ज अदा किया असे मुबारक लिए सुनते लिपन की भी आप अट कर अट कर अग अग मेना अज भर्ता को डॉक्तर के ले किए ती जानते है ।ौक्तर नी क्या काह ती एक मिनत एक मिनत एक मिनत दोक्तर ने जो का वो तो मुझे बाद में बताना सबसे पहले ये बताओ कि ये मिठा ही किस खुशी में बताती हूँ अजमीत अजमीत तुम भी आओ ये लो ये किस खुशी में कि बाबा ने आपको बहुत बहुत सर्प्राइज सुनी दिये अजमीत बताओ कि अपके बाबा भी बेखबर हैं आपकी मामा बता ही रही है अब तो बता दो आप नाना पनने वाले हैं और तुम मामू इतनी बड़ी खुशी की बात और तुम बता रही हो कमाल हो गया है ले ले बिठाई ले हाँ लाओ लाओ अच्छा अब कल जहना आप दोनों अफ़से जल्दी आएंगे फिर हम ठेर सारी मठाईयां और बहुत सारी गिफ्ट्स लेकर मर्दा के पास जाएंगे पक्का हो गया पक्का मेरा तो बस चले पूरा बजार लेकर उसके पास सली जाऊं मामा मुझे तो आप माफ ही करें प्लीज असमीर बेटा तुम्हारी कलोथी बहन है मामा मैं आर्यू नहीं करना चाहता आप सा मैं अपने यसाप से चले जाऊंगा स्वारी इस लड़के के दिमाग से अब तक वो लड़की नहीं निकल पाई है और तुम क्या करती अंदाजा है तुमको वो जिस लड़की के सामने जाना नहीं चाहता और तुम चाहती हो के बार-बार वो उसके सामने जाकर खड़ा ओजाये नहीं तो क्या करूँ अपने बेटे को उस लड़की से मूँ छपाए रखने पर शावाशी तूँ? नहीं, बिल्कुल नहीं, बलके काम क्या करो, उसके जखम पे रोज़ाना नमक चिनका करो, ताकि उसको जखम जो है न वो ताजा रहे, उसको यार आती रहे, तकलीप में रहे वो. मतलब हद कर देती हो तुम तो, यार? हुदा की शादी कर रही हूँ मैं, आदिल से भी मिल लो और उसके घरवालों से भी. ये सर्वत आंटी का दिमाग और जिवाने को ज़्यादे ही जब में लगए, और ये रिष्टा ये कहां से आ गया, ऐसा कौन निकल आया है, जो इस बदनामे जमाने लड़की को रुकसब करके ले जाए, ये राज यूसरे ही के जरिये खुले गए. क्या बात है? इतनी चुप-चुप क्यों बैठी हो? सब ठीक है? शामीर ने कुछ कहा है. बाबे, उस उस शक्स के में सामय नाम नहीं ने. तुम तुम रो रही हो? क्या बात है मुझे बताओ, सब ठीक है? किसे ने कुछ कहा है? मैं तो पूछने ही भूल गई, तुम उसे मिलने के लिए गई. ये क्या हुआ है? रोना तो बंद करो. बताओ मुझे क्या बात है. बताओ. बाबी, मैं वो शामीर है ना. शामीर ने क्या? अरे भाई, आगे भी तो कुछ बोलो. बाबी, मैं जब उस से मिलने गई थी ना, अपने फ्लेट्स में लेके गया था मुझे. आप तो कह रहे थे कि भाई साब के धर जाना है? आप तो कह रहे थे कि भाई साब के धर जाना है? आँ, इरादा तो किया था मैने लेके ना. एक ओफिशल मीटिंग आगे ती इसलिए ने गया. चलते हैं गुदिन के अंदर. सबा माहम और अजमीर के मिज़ाचें में बहुत फर्क है. जितनी जल्दी हो सके हम उनकी शादी कर दने चाहिए. चेहर के इंदार करना बेकार है. देखें सल्मान, मैं तो आप से कहूंगी कि जो भी फैसला कीजएगा, सो समझ के कीजएगा. मुझे तो डर ही लगा रहता है. क्योंकि माहम के महबत में जनून जादा और महबत कम है. लेकिन इसना शादी को डिले करना दोनों खांदानों बलके हमारी इज़त के लिए खत्रा है. अगर खुदाना खास्ता बात में कुछ हो गया तो? कैसी बतें गर्यों तो माहम के समझाल लेगा. मंगनी के बाद उसने कौन सा समझाल लेगा? जो शादी के बाद समझाल लेगा. मंगनी और शादी में बहुत फर्क होता है. मेरे सलमें बहुत दरदोरा मुझे कब चैप लाता हूँ? चेल लाती हूँ. बड़ी अकलमंदी दिखाई युचरा ने, जो किसी के सामने मेरा नाम नहीं लिया. मगर कब तक? एक तरफ युचरा की, उससे दोस्ती और मुलाकात मेरे लिए मुसीबत बंदे. और दूसरी तरफ, खुदा की शादे. आरेज की सेलरी से तो मेरे खाइशात पूरी नहीं थे. फिर माँ, बहन, भाई के खरचे. खुदा की शादे होकर अगर वो चली गए, तो सारे खराजात आरेज पर बढ़ जाएंगे. और हमारे अपार्टमेंट का प्लान? नहीं. वरता, सूच. उससे पहले के पानी सर से गुजर जाएंगे. आजे. ये आगया सारा समान. अरे, इतने सारे पाकेट्स? क्योंके मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मैं ख्याल हूँ. तो मीठा, चटपटा, सब कुछ ही मैं उठा कर ले आया. वो क्या कहते हैं कि इस कंडिशन में मूट सुइंग्स होते हैं तो मुझे पता ही नहीं था कि तुम्हारा क्या दिल करेगा खाने का. चले, ये तो आसानी होगी न पिर. अब आपको सब कुछ समझ आ गया. अब जब भी मुझे कुछ खाने का मूट हुआ करेगा तो मैं रूंके सारी चीज़े तोड़ फोड़ कर दूँगी. हाँ तो ठीक है तोड़ देना. मैं सारा समान दुबारे से ले आउंगा. दिल खोल कर तोड़ना. मैं यह संजूँगा के मामा का लाडला या बाबा की लाडली का मूट खराब है. खुछ से में है वो. अच्छा बताओ. क्या दिल कर रहा है खाने का? मेरा या... यह लुग? यह नहीं. वो. क्या है और रहा है तर देखे दो. कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो